नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब मैं आप ही की तरह एक विद्यार्थी था तो उस समय इंग्लिश के जो क्वेश्चंस होते थे उनके आंसर मैं किस तरह से बना बना कर बना बना कर लिखता था और कैसे प्रयास करते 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 मेरे आंसर अपने आप बेहतर हो गए, अपने आप सही हो गए। किन चीज़ों का ध्यान रखना है और किन चीज़ों का ध्यान नहीं रखना है। अर्थात मैं आज आपको एक ट्रिक बताऊंगा और उस ट्रिक का उपयोग करके बिना रटे आप सभी प्रकार के क्वेश्चंस के आंसर अपने आप बना लेंगे। और सबसे ज़रूरी बात, बहुत सारे बच्चों के आजकल कमेंट्स आ रहे हैं कि सर आपने ये वाला चैप्टर आधा पढ़ाया है, ये वाला चैप्टर आधा पढ़ाया है, इसका दूसरा पार्ट नहीं मिल रहा, सर ये वाला चैप्टर तो मिल ही नहीं रहा, ये चैप्टर आपने पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया है। तो वो चैप्टर्स कहाँ हैं इस बारे में भी हम इस वीडियो के अंत में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर अपने आप से बिना किसी की मदद लिए इंग्लिश के क्वेश्चंस जो होते हैं उनके आंसर बिना रटे ट्रिक से कैसे बनाएं। आप देख सकते हैं इंग्लिश के आंसर्स बना बना कर लिखें, आप खुद से बनाकर लिख सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो का उद्देश्य है अब रटना बंद करो, रट्टू तोता नहीं बनना है। देखिए सबसे जरूरी बात मैं आपको बताऊं, इस वीडियो में मैं आपको वही चीज बताने वाला हूं जो मैं कक्षा बारहवीं में था और मैं जो तरीका अपना के आंसर्स लिखा करता था वही तरीका मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, कुछ भी हवा हवाई नहीं है, मैंने अप्लाई किया है अपने ऊपर, अब मैं आपको वो चीज़ बता रहा हूँ। और ये बहुत गुप्त बात है लेकिन फिर मैं आपको शेयर कर दे रहा हूँ, कोई बात नहीं, कम से कम आप क्वेश्चंस के आंसर बनाना सीख जाएंगे। मैंने आज तक ये बात किसी को नहीं बताई थी, लेकिन आज लगता है कि बता देना चाहिए। सबसे पहले इस वीडियो में मैं वही बातें बताने वाला हूं जो मैं खुद कर चुका हूं। आप देख सकते हैं इस वीडियो में सबसे ऊपर ही लिखा है मैं आंसर कैसे बनाता हूं। मैंने कोशिश की और कोशिश करते करते मेरे आंसर अपने आप ठीक हो गए। तो इसके तीन टॉपिक हैं, पहला चैप्टर पढ़ना, दूसरा टेंस का ध्यान रखना, और ये तीसरी बात है जो मुझे आपसे करनी है, जो आपका डर है कि कहीं गलत ना हो जाए, कहीं गलत ना हो जाए, उसके बारे में बात करूंगा, ये बात की बात है। सबसे पहले मैं क्या करता हूं, किसी भी चैप्टर्स को पढ़ता हूं। ठीक है, जैसे कोई भी चैप्टर है, एक बार तो मैं उसको हिंदी में पढ़ लेता हूं, भाई बुक में है तो उस चैप्टर को पढ़ना होगा, तभी उस चैप्टर की कहानी पता चलेगी कि आखिर इस चैप्टर में क्या बात कही गई है। जब आप उस चैप्टर को पढ़ लेते हैं तो आप कुछ मत कीजिए, उस चैप्टर एक पेन उठाइए और एक पेपर उठाइए। ठीक है, उस चैप्टर को पढ़ने का मतलब है उस चैप्टर को हिंदी में पढ़ लीजिए।
पूरी कहानी उसकी जान लीजिए, ठीक है। आपकी बुक होगी, कोई ना कोई बुक आपके पास ऐसी होगी जिसमें उस चैप्टर को पूरी तरह से हिंदी में लिखा गया होगा, या फिर मेरे ही वीडियो लेक्चर देखकर आप उस चैप्टर को हिंदी में एक एक वर्ड बहुत डिटेल में समझ सकते हैं। जब आप उस चैप्टर को पढ़ लेते हैं बेटा, जब आपको वो कहानी पूरी पता चल जाती है कि इस कहानी में ये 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 बातें हुई हैं, ठीक उसके तुरंत बाद पेन उठाइए, एक कॉपी उठाइए और उस कहानी को हिंदी में लिख डालिए अपने मन से, जितना आपके मन में हो, जो चीज आपके मन में है उसको लिख डालिए। इस चीज को जब आप लिखते हैं तो इसको बोलते हैं समरी लिखना। समरी मतलब आपने दो घंटे की मूवी देखी और आपके दोस्त ने आपसे पूछा कि भाई उस मूवी में ऐसा क्या है जिसकी वजह से मैं उस मूवी को देखूं, तो आप पूरा दो घंटे तो बैठ के उसको एक्सप्लेन नहीं करेंगे कि हीरो आया, फिर हीरोइन आई, फिर ये वाला गाना बजा, ये वाला गाना आप गा के उसको सुनाएं, फिर आगे चलें, ऐसा तो नहीं होगा। आप उसकी कुछ मोटी-मोटी बातें अपने मित्र को बता देंगे और मित्र प्रभावित हुआ तो वो जाकर मूवी देखेगा। तो जो छोटी-छोटी मोटी-मोटी बातें आप बताते हैं वो होती है समरी। अगर समरी नहीं जानते तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में द लास्ट लेसन की समरी मैंने अपलोड कर रखी है, उसका लिंक दे रखा है, जाके समरी देख लीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि समरी क्या होती है, ठीक है। तो उसकी समरी को चैप्टर जब आप पढ़ लेते हैं तो उसकी समरी को आप हिंदी में लिख डालिए अपनी कॉपी में। जब आप उस समरी को हिंदी में लिख डालिए तो एक बार चेक कर लीजिए कि इसमें जो जरूरी बातें हैं वो सभी लिखी है कि नहीं। जैसे द लास्ट लेसन चैप्टर है तो द लास्ट लेसन, उस दिन फ्रेंच को स्कूल जाने के लिए देर हो गई थी, फिर वो डर रहा था कि एम एम एल उससे पार्टिसिपल्स का प्रश्न पूछेंगे। वो डरता हुआ स्कूल पहुंचा, उसने सभागार पर देखा कि लोगों की भीड़ लगी हुई थी। वहां पर वाचर नामक एक लोहार था जिसने उसको रोक कर कहा कि इतना तेज मत जाओ लड़के, स्कूल पहुंचने के लिए तुम्हारे पास बहुत समय है। स्कूल पहुंचकर उसने देखा कि गांव के बहुत सारे लोग स्कूल की पीछे की डेस्क पर बैठे हुए थे और उसके जो टीचर थे उन्होंने अपना कोट और टोपी ये सारी चीज़ें पहन रखी थी और उसके टीचर ने बताया कि भैया आज ये आखिरी क्लास है, इसके बाद एक नए अध्यापक आ जाएंगे और अब आप फ्रेंच भाषा नहीं पढ़ सकेंगे। तरह तरह की बातें आप ध्यान से देख लीजिए कि उसमें वो सारी बातें आपने लिखी हैं या नहीं लिखी हैं, ठीक है। समरी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होती, मुश्किल से एक पेज में पूरा चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो समरी का लेक्चर जाकर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में द लास्ट लेसन की समरी का लिंक दे दूंगा, जाके आप देख लीजिएगा ताकि आपको आइडिया हो जाए कि समरी क्या होती है, ठीक है। तो जब आप समरी को हिंदी में लिख लीजिए ना, तो ठीक उसके तुरंत बाद उसी समरी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिख डालिए। जब आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करने लगेंगे तभी आपको पता चल जाएगा इसमें कौन सा ऐसा हिंदी शब्द है जिसकी इंग्लिश मुझे नहीं पता। जिसकी इंग्लिश ना पता हो उसकी इंग्लिश देख लीजिए बस। चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया, खत्म। जैसे आप हिंदी में लिखेंगे उसके तुरंत बाद जैसे ही आप इंग्लिश में लिखना शुरू करेंगे आपका दिमाग आपको बता देगा कि भैया इसकी हिंदी ये जो लिखा है पढ़ना, मुझे नहीं पता कि पढ़ना को अंग्रेजी में क्या कहते हैं। तुरंत गूगल पे सर्च कर लीजिए या फिर अपने बुक में देख लीजिए कि इसका मतलब क्या लिखा है। वो शब्द आपका तैयार हो जाएगा, तुरंत वो चैप्टर आपका एकदम ढंग से तैयार हो जाएगा। और फिर क्वेश्चंस के आंसर अपने आप बनते चले जाएंगे, क्योंकि आप उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर चुके होंगे, उस कहानी को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर चुके होंगे। तो पहला काम चैप्टर को पढ़ना है। चैप्टर को पढ़ने के बाद एक पेन पेपर लेकर समरी को हिंदी में लिखना है, और जब समरी को हिंदी में लिख लें, ठीक उसके तुरंत बाद उसी समरी को जो आपने अपने शब्दों में लिखा है इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिखना है। जब इंग्लिश में ट्रांसलेट करने लगेंगे तो अपना दिमाग खुद बता देगा कि इसका मतलब मुझे नहीं पता, और जाकर उस वर्ड को, जिस वर्ड को, जिस वर्ड का आपको इंग्लिश में नहीं पता है क्या होता है, उस वर्ड का इंग्लिश देख लेना है। आपका चैप्टर तैयार हो गया। किसी भी तरह के क्वेश्चन का आंसर देने के लिए अब आप तैयार हैं, ठीक है। अब आप खुद से बना के क्वेश्चंस के आंसर लिख लेंगे। जैसे अगर उसमें पूछा गया कि एम हैमल ने फ्रेंच से क्या कहा था, तो आपके दिमाग में तुरंत आ जाएगा कि एम हैमल ने कहा था फ्रेंच से कि बेटा कृपया करके kindly go to your place, अपने स्थान पर जाओ, क्विकली, जल्दी जल्दी अपने स्थान पर जाओ। और यह भी कहा था कि we were beginning without you, हम तुम्हारे बिना शुरू करने वाले थे। अपने आप आपका दिमाग बताएगा आपको इसका आंसर ये है, और ये वाला आंसर आपके दिमाग में आया, तुरंत उसकी इंग्लिश भी आपके दिमाग में आ जाएगी, क्योंकि आपने प्रैक्टिस की होगी। तो आपको आंसर भी बनाना आ जाएगा और उसको लिखना भी आ जाएगा। आपका दिमाग आपको बता देगा, हो गया, चैप्टर कंप्लीट हो गया। आपके क्वेश्चंस के आंसर अपने आप बनते चले जाएंगे, आप ही बना डालेंगे। कुछ भी प्रश्न पूछेगा आपसे, आपका अपने आप आंसर बन जाएगा। आपका दिमाग आपको बता देगा कि इसका मतलब तो ये होता है, और इसकी इंग्लिश में मैं यहाँ पे फंस गया था, अच्छा इसकी इंग्लिश में फंसा था, ये वाली इंग्लिश मुझे नहीं पता थी, इसकी इंग्लिश ये होती है, पढ़ना की इंग्लिश रीड होती है, तुरंत वहां पे रीड लिख देंगे आप। चैप्टर आता रहेगा, उसको इंग्लिश में एक बार लिखे रहेंगे, उसकी समरी को अपने आप क्वेश्चंस के आंसर बनते चले जाएंगे। बस हाँ, अब आप क्वेश्चन बनाना सीख गए, हो गया खत्म, यही करता था मैं। बस अब एक चीज का ध्यान रखना होता है, एक चीज का ध्यान क्या रखना होता है, एक चीज है वो टेंस। मैं गलती करता था, मुझे क्वेश्चंस के आंसर बनाने तो आ गए थे जब मैं ये तरीका अप्लाई करता था, लेकिन मेरे एक त्रिपाठी सर थे, उन्होंने बहुत कूटा था मुझे, क्योंकि मैं टेंस का ध्यान नहीं रखता था। वो मुझे पंचिंग बैग समझ लिए थे उस दिन और मैं बहुत कूटा गया था। तो टेंस का भी ध्यान रखना है, एक बात का विशेष ध्यान रखना है। जब आप ये तरीका अपना लेंगे, ये वाला, तो आपके क्वेश्चंस के आंसर ऑटोमेटिक बनते चले जाएंगे। मैं अभी गारंटी लेता हूं, अभी पहला चैप्टर उठाइए, उसकी समरी लिखिए।
समरी लिखने के बाद उसके क्वेश्चन, उसी उसी समरी को इंग्लिश में ट्रांसलेट कीजिए। उस चैप्टर के जितने इंग्लिश वर्ड होंगे, जिनका आ, मतलब जिनका इंग्लिश आपको नहीं पता होगा, ऑटोमेटिक आप देखते चले जाएंगे, वो शब्द तैयार होते चले जाएंगे। किताब उठाइए, मैं गारंटी लेता हूं आपसे अपने आप क्वेश्चंस के आंसर बनते चले जाएंगे। ये हो गया, खत्म हो गया। बस ध्यान रखने की क्या बात है, ध्यान ये रखना है कि क्वेश्चंस का आंसर तो आप इस तरह से इस ट्रिक का आप यूज करके अपने आप बना लेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा कि टेंस का ध्यान रखना है आपको। बेटा ये मैंने गलती की थी, मैं नहीं चाहता आप करें। टेंस का ध्यान रखना है। यदि प्रश्न पास्ट टेंस में पूछा गया हो तो उसका उत्तर भी पास्ट टेंस में दें। पास्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब या तो हैड होगी, या तो सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब होगी, या तो वाज या वर होगी। अगर वही टेंस या फिर वही प्रश्न आपसे प्रेजेंट में पूछा गया है तो उसका उत्तर प्रेजेंट टेंस में दें। Present tense is am are, has या हैव, ये हेल्पिंग वर्ब होती है, या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यस या ई एस। तो जिस टेंस में प्रश्न पूछे उसका उत्तर उसी टेंस में देना है, ये ध्यान रखना है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो जिस टेंस में आपसे क्वेश्चन पूछेगा उसी टेंस में आप उसका उत्तर लिखेंगे। क्लियर? तो टेंस का ध्यान जरूर रखें। प्रेजेंट में पूछे तो प्रेजेंट में, पास्ट में पूछे तो पास्ट में, फ्यूचर में पूछे तो फ्यूचर में। क्वेश्चन फ्यूचर में है, आंसर फ्यूचर में आएगा। क्वेश्चन पास्ट में है, आंसर पास्ट में आएगा। क्वेश्चन प्रेजेंट में है, आंसर प्रेजेंट में लिखेंगे। क्लियर हो गया? अब मुझे एक बात आपसे करनी है और वो जरूरी बात क्या है, जब मैं कक्षा में पढ़ाता हूं तो मैं किस बात पे ध्यान देता हूं। अब जरूरी बात की बात करते हैं। जरूरी बात बेटा ये है ना कि अध्यापक केवल ये जानना चाहते हैं कि आपने जो आंसर लिखा है वो कितना सही है। छोटी मोटी गलतियां अगर आप करते हैं, जैसे हंड्रेड परसेंट आप नहीं कर पाते, कोई नहीं कर पाता, कोई भी आदर्श नहीं है इस समाज में, आदर्श जैसी कोई चीज नहीं है। तो अगर आपके अंदर ये डर है कि हंड्रेड परसेंट सही नहीं होगा तो सर मेरा आंसर गलत काट देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। आप अपने अंदर से ये डर निकाल दीजिए कि अगर हंड्रेड परसेंट मेरा क्वेश्चन सही नहीं होगा तो सर गलत काट देंगे। आपका अगर क्वेश्चन 95 परसेंट सही है, मैं कहता हूं 90 परसेंट सही है, तो भी आपको 90 परसेंट के हिसाब से नंबर मिल जाता है।
हम अपनी कक्षा में ये ध्यान देते हैं कि हमने बच्चे को अगर कोई चीज़ पढ़ाई है तो वो बच्चा उस चीज़ को कितना समझ सका है, जितना समझ सका है उस हिसाब से उसके आंसर्स के नंबर उसको दे दिए जाते हैं। समझ रहे हैं आप? तो अपने अंदर से ये डर निकाल दीजिए कि मैं board exam में ऐसे लिख के आऊँगा और फिर मेरा नंबर कट जाएगा, फिर कैसे करूँगा मैं। ये नहीं करना है, डरना नहीं है, खुद से प्रैक्टिस करिए। चार बार प्रैक्टिस करेंगे, पांचवी बार ऑटोमेटिक आपसे सारे क्वेश्चंस के आंसर बनते चले जाएँगे। ये डर अपने अंदर से निकाल दीजिए कि हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए। कोई आदर्श नहीं है इस समाज में, तो आपके आंसर कैसे आदर्श हो जाएँगे? कुछ भी पूरी तरह से ठीक नहीं है। धन्यवाद। और हाँ, सबसे जरूरी बात कि फाइनल पार्ट कहाँ मिलेगा? तो फाइनल पार्ट आपको ढूंढ रहे हैं, आपकी पहला पार्ट तो पढ़ लिया सर, इसका दूसरा पार्ट मिल नहीं रहा, और कमेंट करके कमेंट करके एकदम परेशान है। तो फाइनल पार्ट बना है, पूरी क्लासेस लाइव चल रही हैं। कहाँ चल रही हैं? Desire point के मेधा अकेडमी ऐप पर, जहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं। और अगर लाइव क्लास के समय आप ऑनलाइन नहीं आ सके, किसी कामवश कहीं पे आप फंस गए, तो वही क्लास बाद में आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाती है। तो लाइव पढ़िए, और अगर उस समय आप लाइव नहीं आ सके जिस समय क्लास चल रही थी, तो जब मन हो, जब समय हो, जितना मन हो, रिकॉर्डेड क्लास में जाके पढ़ लीजिए। फिर नोट्स, board exam चार महीने बाद है, इतना तो समय है नहीं कि नोट्स बना लेंगे। चार महीने बाद board exam है, पांच सब्जेक्ट हैं, एक सब्जेक्ट का नोट बनाने के लिए एक महीना, पूरा दिन बैठ के लिखते हैं, पता चलता है एक चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ। तो बने बनाए नोट्स मिल जाएंगे। फिर डाउट्स, क्लास में डाउट पूछने में बड़ा डर लगता है कि अध्यापक हमारे, हमारे सहपाठी जो क्लास में बैठे हैं, अगर हम क्लास में डाउट पूछेंगे या कहीं हमको मूर्ख न समझें, तो ये डाउट की टेंशन भी खत्म। हमारे ऐप में एक ऑप्शन है जहां पे आप जैसे व्हाट्सएप पे टाइप करते हैं ठीक उसी तरह से टाइप करके या फिर अपने डाउट की फोटो क्लिक करके टीचर के पास भेज सकते हैं और टीचर आपका डाउट क्लियर कर देगा। फिर हेल्प, अगर बुक में पंद्रह चैप्टर हैं तो पंद्रह चैप्टर board exam में नहीं पूछे जाएंगे, उसकी भी एक लिमिट होती है। कुछ चैप्टर इंपॉर्टेंट होते हैं, कुछ चैप्टर पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती। तो क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। टीचर आपकी हेल्प करेंगे। ऐप पर पढ़ते समय या फिर ऐप को डाउनलोड करते समय, रजिस्टर करते समय किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है, टेक्निकल इशू आता है, तो उसके लिए भी आपकी हेल्प की जाएगी। और किसी तरह की समस्या है तो स्क्रीन पर एक लाल रंग की पट्टी चल रही है, उस पर दो नंबर हैं, एक तो होगा इक्यानवे इक्यावन पचहत्तर पचपन पंचानवे और एक होगा इक्यानवे उनतीस अट्ठाईस तिरसठ पैंसठ। दोनों में से किसी भी नंबर पर बस आप हाई लिखकर मैसेज कर दीजिए, आपको इस ऐप का लिंक मिल जाएगा। और अगर किसी तरह की प्रॉब्लम है तो कॉल करके आप हमसे बात भी कर सकते हैं। इस ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, चाहे तो डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पर हाई लिखकर मैसेज कर सकते हैं, तब भी आपको इस ऐप का लिंक मिल जाएगा। ठीक है, और सबसे ज़रूरी बात, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर Desire point और मेधा अकेडमी अलग अलग क्यों है? क्योंकि बेटा Desire point YouTube channel है। अब आप समझिए कि यूट्यूब पर यह सुविधा नहीं है कि मैं आपको नोट्स दे दूं, यूट्यूब पर यह सुविधा नहीं है कि आप अपने डाउट्स पूछ सकें। भाई लाइव क्लास चल रही है तब तो पूछ लिया, रिकॉर्डेड है, कमेंट कर दिया, हजारों कमेंट आते हैं, कौन देखे कौन ना देखे। तो ये सारी सुविधा कहाँ है? मेधा अकेडमी ऐप पर। और ये मेधा अकेडमी ऐप और Desire point दोनों हमारे हैं, दोनों पर जुड़कर आपको अपने board exam की तैयारी करनी है। उम्मीद करता हूं आपके हर तरह के डाउट क्लियर हो गए होंगे। किसी भी तरह की समस्या है तो आप कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। आज से ही खुद से क्वेश्चंस के आंसर बनाना शुरू करिए। धन्यवाद।